मुझे उम्मीद है आपने भी अपनी जाती आवासी आई प्रमान पत्र के लिए RTPase की साइट से अप्लाई कर दिया होगा अगर अब तक आप अप्लाई नहीं किये हैं तो आप जल्द से जल्द डेस्क्रिप्शन में पड़े लिंक किया फिर आप इस आई बटन पो क्लिक करक कि complete process देख सकते हैं तो चलिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप कैसे आसानी से कुछ मिंटों में अपने प्रमान पत्र को डाउनलोड भी कर सकते हैं जैसे ही certificate इसू हो जाती है वैसे ही आपके रेजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक SMS चली जाएगी जो SMS कु तो अब certificate डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको एक browser open कर लेना है तो चलिए मैं यहाँ Chrome browser open कर लिया हूँ अब आपको यहाँ सर्च करना है RTPS RTPS सर्च करते ही सबसे पहले website आएगी serviceonline.bihar.gov.in इस website की link में description में भी डाल दूँगा आपको इसी link पर tap करना है आपके सामने बिहार लोग सिवाओं का अरिकार की official website open हो जाएगी अब आपको यह नागरिक अनुभाग के section में एक certificate download करें का option दिख रहा होगा आपको उसके उपर tap करना है और उसके उपर tap करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का interface open हो जाएगा यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे download certificate यानि certificate download करने के लिए आपको पहले services को choose करनी है उसके बाद आपको आपका application reference number डालना है फिर आपको applicant name यानि की जिसने application को apply किया है उसका नाम डा यानि applicant reference number को fill करना है तो देखिए मैं यहाँ fill कर दिया हूँ finally आपको यहाँ download certificate के बटन पर press करना है फिर आपके सामने कुछ इस तरह की interface open होगी यहाँ पर आपको reference number fill से fill करनी है और यह capture को आपको यह capture text के option पर fill करना है तो चलिए मैं दोनों details को fill करके download certificate के option पर press कर देता ह तो अब आप देख पा रहे होंगे यहाँ आपकी certificate download होकर ready हो गई है तो अगर आपको यह video informative और helpful लगी तो आप इस video को एक like जरूर कर दीजिए